एक तरफ तो यूपी सरकार लव जिहाद पर कानून लाने की तैयारी में है और वहीं दूसरी तरफ सपा को ये लगता है कि लव जिहाद जैसा कुछ है ही नहीं। सपा नेता सुनील सिंह साजन का कहना है कि बीजेपी बेरोजगारी अपराध जैसे मुद्दों से देश को भटकाने के लिए लव जिहाद जैसे खेल खेल रही है और वहीं इस लव जिहाद पर हमारे संवाददाता रामानुज से सपा नेता सुनील सिंह साजन ने बातचीत की है, सुनिए।
लव जिहाद के मामले को लेकर जिस तरीके से योगी सरकार ने नियम कानून बनाए, इस पूरे मुद्दे पर बात हमारे साथ हैं सपा के वरिष्ठ नेता सुनील सिंह साजन जी। सुनील जी, कैसे लगता है कि लगातार जो है सरकार इस तरीके के मामले सामने लेके आ रही है? अब लव जिहाद के मामले पर जो है सख्त कानून है कि हम लव जिहाद नहीं हो।
देखिए, लव जिहाद की परिभाषा क्या है ये भारतीय जनता पार्टी ने तो बताया नहीं है। अगर हम मानी हाई कोर्ट की बात करें तो मानी हाई कोर्ट ने कहा है कि संविधान सबको ये आज़ादी देता है कि वो किसी जाति में, किसी धर्म में शादी कर सकते। लव जिहाद जो शब्द लेकर के आई है, ये इनका पॉलिटिकल एजेंडा है। ये नहीं चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में कोई कोरोना पर बात करे, कोरोना महामारी में हुए भ्रष्टाचार पे बात करे, उत्तर प्रदेश में रोजगार पे बात हो, या उत्तर प्रदेश में बिगड़ी कानून व्यवस्था, लूट, हत्या, डकैती, अपराध, छिनैती, डकैती, ये आम बात हो गई है। इस पर बात नहीं करना चाहते हैं।
तमाम लोगों से बातचीत हुई, उन्होंने यही कहा कि ये सिर्फ विपक्ष की एक उपज है, लव जिहाद कोई ऐसा नहीं है, जो भी इस तरीके का मामला करेगा उसके साथ सख्त कार्रवाई होगी। विपक्ष परेशान नजर आ रहा है।
नहीं, विपक्ष परेशान बिल्कुल नहीं है। अरे विपक्ष के आ, लोगों ने दूसरे धर्म में थोड़े अपनी बहन बेटी की शादी की है, वो तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने किया है, आरएसएस के नेताओं ने किया है, विश्व हिंदू परिषद के नेताओं ने किया है, बजरंग दल के नेताओं ने किया है। मैं नहीं गिनाना चाहता, इसलिए नहीं गिनाना चाहता कि मुझे संविधान पे भरोसा, हम संविधान को मानते हैं क्योंकि वो जायज है, बात नहीं है। लव जिहाद जैसी कोई प्रावधान नहीं है। तो सरकार के पास कोई आंकड़े नहीं है, भाजपा के पास सारे आंकड़े हैं, तो सरकार को कुछ तो सिखाए भाजपा।
तो ये थे सुनील सिंह साजन ने साफ तौर पर बोला कि सरकार से जो है उसको सीखने का अभी चाहिए, क्योंकि लगातार जिस तरीके के मामले सामने आ रहे थे उसमें एसआईटी की जो रिपोर्ट थी उसमें कोई भी ऐसा मामला नहीं आया। लेकिन उन्होंने भी साफ माना कि इस तरीके के मामले सामने आते हैं, कोई नाम बदलकर शादी करता है, कोई झांसे में लेकर शादी करता है, तो उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार, कार्रवाई हो। इसके लिए पहले भी प्रावधान थे और अब योगी सरकार ने जो फैसला लिया वो भी सही है, लेकिन इन पूरे मामले में कहीं भी लव जिहाद का मामला सामने नहीं आता। कैमरा अमरीश के साथ रामनुज भट्ट, Jantantra Tv, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.